जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, स्वागत है Daily Study में। आज की वीडियो में टॉप 25 क्वेश्चंस कराऊंगा जो कि आपके परीक्षा के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देख लीजिए, किस बंदरगाह का नाम बदलकर दीनदयाल बंदरगाह रखा गया है। ध्यान रखिएगा, नाम चेंज हुआ जितना भी प्रश्न बनता है वो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए आप उसको कवर जरूर कर लीजिए। तो बंदरगाह का नाम जो बदल कर रखा गया है दीनदयाल बंदरगाह, उसका नाम है कांडला, ठीक ना। कांडला का अब नया नाम क्या कर दिया गया है, दीनदयाल बंदरगाह। अच्छा, कांडला बंदरगाह किस राज्य में है, देखिए वही प्रश्न डायरेक्ट पूछ लेगा। कांडला बंदरगाह जिनका कि नया नाम दीनदयाल बंदरगाह रखा गया है, ये है आपका गुजरात में। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही जवाब। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है। तो बड़ा बंदरगाह की बात करें तो ये होगा आपका महाराष्ट्र में है, ऑप्शन नंबर बी, और इनका नाम है जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, और ये कहाँ पर है, मुंबई में है, ठीक ना। सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह, प्राकृतिक मतलब जो प्रकृति का दिया हुआ है, उस बंदरगाह का नाम बताइए जो सबसे बड़ा है। ये है आपका विशाखापट्टनम में, ऑप्शन नंबर सी। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई में है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, और सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह की बात करें तब होगा विशाखापट्टनम में, ठीक ना। भारत के सबसे व्यस्त बंदरगाह कौन है, मुंबई पोर्ट है, ठीक। अगला देखिए, सोन नदी का उद्गम स्थल किसके निकट है। सोन नदी का उद्गम स्थल की बात करें तो ये होगा आपका अमरकंटक, ऑप्शन नंबर बी। और सोन नदी का उद्गम स्थल जो है मध्य प्रदेश के अमरकंटक के पास से है, और बाण सागर बांध और इंद्रपुरी बैराज सोन नदी के ऊपर बनाए गए हैं, ठीक ना। सुभाष चंद्र बोस 1938 में कहाँ के कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए थे? ये होगा हरिपुरा का, ऑप्शन नंबर ए। ध्यान रखिएगा, हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन कब हुआ था, 1938 में। इसके अध्यक्ष कौन बने थे, सुभाष चंद्र बोस, ठीक। सुभाष चंद्र बोस फॉरवर्ड ब्लॉक जो कि उन्नीस सौ उनचालीस में स्थापना हुई थी, कहाँ की थी? ये की थी कलकत्ता में, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि दक्षिण कोरिया की मुद्रा क्या है। दक्षिण कोरिया की करेंसी के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, वॉन होगा, और वॉन जो है दक्षिण कोरिया की मुद्रा है, और दक्षिण कोरिया की राजधानी की बात करें तो ये हो जाएगा सियोल। अगला देखिए, पृथ्वी की सतह पर उतरने वाले खगोलीय पदार्थों को किस रूप में जाना जाता है। पृथ्वी की सतह पर उतरने वाले खगोलीय पदार्थों को जो है उल्का पिंड के रूप में जाना जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए। और उल्का पिंड जो है किसी वस्तु के मलबे का एक ठोस टुकड़ा होता है, जैसे कि धूमकेतु का टुकड़ा वगैरह, ठीक ना। पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? पोलो टीम जो है, पोलो खेल जो है ये आपका घोड़ा पर बैठ करके खेला जाता है, ये पहले के ज़माने में खेला जाता था राजा के द्वारा, और इसमें कुल मिलाकर चार खिलाड़ी होते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए एक टीम में। तो देखिए यह खेल दो टीमों के बीच चार खिलाड़ियों के बीच खेला जाता है, और यह एक घुड़सवारी का खेल है, ठीक ना, जो कि राजा महाराजा खेलते थे पहले के ज़माने में। वायुमंडल की किस परत में मौसमी घटनाएं होती है?
मौसम की जो घटना होती है, ठंडी गर्मी, ये सब वायुमंडल की किस परत में होती है? क्षोभ मंडल में, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए यह वायुमंडल की सबसे निचली परत होती है जिसमें हम लोग रहते हैं, यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि वायुमंडल के किस परत में हम रहते हैं, क्षोभ मंडल में। और क्षोभ मंडल में हमारा अधिकांश मौसम बादल, बारिश, बर्फ आदि का समाविष्ट होता है। और क्षोभ मंडल के सबसे निचले हिस्से को सीमा परत कहा जाता है और सबसे ऊपरी भाग को क्षोभ सीमा कहा जाता है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में भारत की रैंक कौन सी है? तो देखिए भारत जो है खुशी के मामले में कोई खास प्रदर्शन नहीं है यहाँ के भारत के नागरिकों के लिए, मतलब खुश रहबे नहीं करता है तो रिपोर्ट में कहाँ हम लोग आगे जा पाएंगे। आप खुश रहते हैं, खुश रहना चाहिए, कहा जाता है ना, खुश रहा करो, परेशान होने से कल की मुश्किल दूर नहीं होती बल्कि आज का सुकून भी चला जाता है। इसलिए खुश, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, कल की छोड़ दो। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में भारत की रैंक बहुत अच्छा नहीं है, एक सौ उनचालीस नंबर पर है। और इस सूची में कुल मिलाकर एक सौ उनचास देशों ने भाग लिया था, जिसमें कि भारत एक सौ उनचालीस स्थान पर आया है। पहला स्थान पर फिनलैंड, यानी कि फिनलैंड में इतना लोग खुश रहता है कि टॉप कर गया ही, समझ गए ना। अगला देखिए, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद भारत का मुख्यालय कहाँ है? राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का हेडक्वार्टर आपसे पूछा जा रहा है, ये होगा मुंबई में, ऑप्शन नंबर डी। राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद को इंग्लिश में कहते हैं नेशनल सेफ्टी काउंसिल और इसका शॉर्ट नेम होता है एनएससी। इसकी स्थापना की बात करें तो 4 मार्च 1966 को हुआ है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा, वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए क्योंकि वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है और वीडियो खत्म होने के बाद वीडियो को शेयर भी जरूर कर लीजिएगा। और चैनल पे जो लोग पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को क्लिक करने के बाद ध्यान रखिएगा, ये ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करके रखिएगा ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए चलते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत के 24वें मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो ये हो जाएगा आपका Sushil Chandra, option number C यहाँ पे सही जवाब है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 15, किसके कारण भूमि और समुद्री हवाएं होती है? तो किसके कारण भूमि और समुद्री हवाएं होती है? संवहन के कारण, ऑप्शन नंबर ए। संवहन क्या है? संवहन जो है गैसों और तरल पदार्थ जैसे तरल पदार्थ के भीतर अणुओं के थोक आंदोलन द्वारा गर्मी एक जगह से दूसरी जगह जाने की प्रक्रिया होती है। और संवहन का प्रकार कितना होता है? दो, प्राकृतिक संवहन और मजबूरन संवहन। महापद्मनंद ने किस राज्य पर शासन किया था? महापद्मनंद की बात करें तो ये मगध पर शासन किया था, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, पेसा का संक्षिप्त नाम क्या है? Full form of PESA, PESA. तो इसका पूरा नाम होता है पंचायत अनुसूचित क्षेत्र का विस्तार। इंग्लिश में अगर कहा जाए पेसा को तो कहेंगे panchayat extension to schedule area.
इनमें से कौन वर्ष 1919 की एक प्रमुख घटना थी? ये तो काफी इतिहास में आपने पढ़ा होगा कि 1919 में जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। किस चीज को लेकर? रोलेट एक्ट पारित होने को लेकर। किस तारीख को जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को। कहाँ हुआ था? अमृतसर में, बैसाखी पूर्णिमा के दिन। 1960 में किन दो राज्यों का गठन किया गया था? महाराष्ट्र और गुजरात, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में भगत सिंह ने किसके साथ विधानसभा में बम फेंका था? बहुत ही टॉप प्रश्न में से एक प्रश्न है कि भगत सिंह ने उन्नीस सौ उनतीस में विधानसभा में बम फेंका था, इसके साथ था बटुकेश्वर दत्ता। सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर। अगला देखिए, भारत ने अपने किस पड़ोसी देश के साथ पंचशील समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? पंचशील समझौता जो है भारत और चीन के बीच हुआ था। तारीख क्या थी? 29 अप्रैल। वर्ष क्या था? उन्नीस सौ चौवन। शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी कहाँ की दरगाह, सॉरी शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह कहाँ पर है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये आपका राजधानी दिल्ली में, तो ऑप्शन ए को लॉक कर लीजिए। अगला देखिएगा, गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? गिर राज गा, गिर नेशनल पार्क की बात करें तो ये गुजरात में है, ठीक ना। तो बी नंबर यहाँ पे सही जवाब। गिर राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई? 1975 में हुई। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, इनमें से कौन मौलिक अधिकारों से संबंधित नहीं है? मौलिक अधिकार जो है आपका संपत्ति का अधिकार नहीं है। संपत्ति का अधिकार जो है ये एक कानूनी अधिकार है। तो देखिए 1978 के 44वें संविधान संशोधन में संपत्ति का अधिकार को कानूनी अधिकार कर दिया गया है। इससे पहले क्या था कि संपत्ति का अधिकार जो है मौलिक अधिकार था, लेकिन अब ये नहीं है। मौलिक अधिकार वर्तमान में 6 है, इससे पहले 7 था, जो कि एगो यही संपत्ति का अधिकार 1978 में खत्म कर दिया गया, जो कि अब वर्तमान में पूछे मौलिक अधिकार कितना है तो 6, ठीक। अगला देखिएगा, 1924 में बेलगाम कांग्रेस सम्मेलन के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? बेलगाम कांग्रेस सम्मेलन कब हुआ था? 1924 में। इस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? एम के गांधी, मतलब महात्मा गांधी, ठीक ना। देखिए 25 प्रश्न तो हो गया है, एगो अपने आपके लिए प्रश्न रखे हैं, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? चलिए 13 फरवरी को जो है राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है सरोजिनी नायडू के जन्मदिन पर। अब ऑप्शन बचे हैं 3, यही 3 में से बताइएगा कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में। बड़ों को नमस्ते, छोटे को प्यार, छोटी जिंदगी में खुश रहो यार। Thank you.